दोस्तों, आप सभी का onlytopstudy चैनल पर स्वागत है। आज के Test Your Knowledge के वीडियो में हम देखने वाले हैं जीके के टॉप 47 क्वेश्चन आंसर्स, जो कि सभी परीक्षाओं में बार-बार रिपीट होते हैं। तो आप इस वीडियो को ध्यान से एंड तक देखिए। 47 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीप मौजूद हैं? तो पहले क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा, आप लोग ट्राई करिए और कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। मेरे प्यारे दोस्तों, 324 है, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 1 का करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 2 है, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा उत्तराखंड, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 2 का राइट आंसर। तीसरा क्वेश्चन आता है, दिल्ली स्थित जामा मस्जिद का निर्माण किस मुगल बादशाह ने करवाया था? दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा शाहजहां ने, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 3 का right answer. Question number 4 आता है, भारत की पहली बोलती फिल्म कौन सी है? दोस्तों, भारत की पहली बोलती फिल्म है आलम आरा, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 4 का correct answer. Question number 5 आता है, अमेरिका ने अलास्का को रूस से कब खरीदा था? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, कई बार ये ईयर पूछ लिया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सन 1867 में, ठीक है, 1867 में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 5 का। और देखिए 7000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो PDF है, ये अगर आप लोग डायरेक्टली परचेज करना चाहते हैं 150 रुपीज़ में, तो या तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करके लिंक मंगा सकते हैं, या फिर नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक से परचेज कर सकते हैं। दोस्तों, हमारी वेबसाइट पे जाके आप कोई भी PDF परचेज करिए, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, जहां पे आपको कंप्लीट GK, science, current affair, computer की PDF मिल जाती है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना, नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। छठा क्वेश्चन क्या कहता है, निम्नलिखित में से किस देश की स्थलीय सीमा सबसे बड़ी है? दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा चीन की, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 6 का right answer. Question number 7 आता है, कौन सी खाड़ी भारत और श्रीलंका को एक दूसरे से अलग करती है? दोस्तों, कौन सी खाड़ी है जो भारत और श्रीलंका को एक दूसरे से अलग करती है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मन्नार की खाड़ी, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा आपका, अ, सी राइट आंसर। ठीक है, सातवें क्वेश्चन का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन आता है, पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था। और देखिए Test Your Knowledge की ये जो हमारी सीरीज है, इसकी मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, उस प्लेलिस्ट में मैंने सारी वीडियोस, अ, डाल रखी है, आप वहां से जाके सारी वीडियोस देख सकते हैं। किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, ये Test Your Knowledge की वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा?
बिल्कुल दोस्तों, मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। नौवां क्वेश्चन आता है, महान चिकित्सक चरक किसके दरबार में थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चंस लेके आता हूं मैं रेगुलर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है ना दोस्तों, देखिए दिल से लाइक किया करें और अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं उनके साथ में शेयर कर दिया करें। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा कनिष्क, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा नौवें क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। दसवां क्वेश्चन आता है, सन 1922 में चौरी चौरा कांड के बाद महात्मा गांधी ने किस आंदोलन को स्थगित कर दिया था? दोस्तों राइट आंसर रहने वाला है असहयोग आंदोलन को, यानी कि दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आपका ग्यारहवां क्वेश्चन आता है, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय स्थित है, तो कहां पर है जल्दी बताइए। दोस्तों विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय स्थित है जनेवा में, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा ग्यारहवें क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। आपका बारहवां क्वेश्चन आता है कि भारत के राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? देखिए भारत के राष्ट्रीय विकास परिषद का दोस्तों अध्यक्ष कौन होता है, तो राइट आंसर रहेगा प्रधानमंत्री, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आता है, ओलंपिक खेलों में हॉकी को किस वर्ष शामिल किया गया? तो ओलंपिक खेलों में दोस्तों हॉकी को किस वर्ष शामिल किया गया, तो राइट आंसर रहेगा 1928 में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आता है, घना पक्षी विहार किस राज्य में स्थित है? बताइए जल्दी से, ट्राई करके देखिए। बिल्कुल दोस्तों ये है राजस्थान में, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आता है, महाबलीपुरम के रथ मंदिर का निर्माण किस पल्लव शासक ने करवाया था? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल नरसिंह वर्मन, यानी कि राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आता है, प्रसिद्ध ग्रंथ अष्ट अध्याय की रचना किसने की थी? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा महर्षि पाणिनि ने, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा सोलहवें क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। सत्रहवां क्वेश्चन आता है, अड़तीसवीं प्रेल रेखा किन दो देशों के को बांटती है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आपका, ये बांटती है दोस्तों उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को, यानी कि पहला ही क्वेश्चन आप, पहला ही ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। अट्ठारहवां क्वेश्चन आता है, राष्ट्रीय वायुसेना दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। और देखिए मैंने ना Topic wise आपको पूरा जीके कवर करा रखा है, topic wise science, topic wise आपकी Current Affairs. अगर आपने ये सारी चीज़ें देखनी है और एकदम सिस्टमेटिक वे में देखनी है तो मैंने इनकी भी प्लेलिस्ट बना रखी है और सभी प्लेलिस्ट के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे या फिर चैनल पे जाके देख लेना, वहाँ पे मिल जाएंगे। ये सारी प्लेलिस्ट में आपको सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे जो मैं आपको daily basis test your knowledge में कवर कराता हूँ।
ठीक है, अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल मेरे प्यारे दोस्तों 8 अक्टूबर को, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर। आपका उन्नीसवां क्वेश्चन आता है कि भारत का गोवा राज्य पुर्तगालियों के शासन से कब मुक्त हुआ था? तो देखिए गोवा जो है ना दोस्तों पुर्तगालियों से कब मुक्त हुआ था, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 1961 में। देखिए 1947 में नहीं हुआ था, ये पॉइंट नोट करने वाला है। ऑप्शन हुआ था आपका सी राइट आंसर। ठीक है, बीसवां क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे? तो देखिए महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे दोस्तों? लौटे थे उन्नीस नौ जनवरी 1915 को। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन हो जाएगा आपका बी राइट आंसर, बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। इक्कीसवां क्वेश्चन है, प्रत्येक वर्ष दिसंबर के किस दिन को सशस्त्र सेना झंडा दिवस मनाया जाता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सात दिसंबर को, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का सही उत्तर। ट्वेंटी टू है, निम्न में से कौन अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है? तो देखिए अरावली पर्वतमाला की दोस्तों सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। ठीक है भाई, गुरु शिखर। आपका अगला क्वेश्चन आता है, विश्व विकलांग दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो विकलांग दिवस के बारे में बात की जाए दोस्तों, ये मनाया जाता है तीन दिसंबर को, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी। ठीक है, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर आता है, मुस्लिम लीग और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बीच लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ था? देखिए लखनऊ समझौता हुआ था दोस्तों 1916 में, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट समझौता है और ये कई बार एग्जाम में आता है, अलग-अलग एग्जाम में, ठीक है, याद रखिएगा। पच्चीसवां क्वेश्चन आता है, देश स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए देश स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दोस्तों अध्यक्ष थे जीबी कृपलानी। कौन थे दोस्तों? जीबी कृपलानी, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, आ, संगमरमर किसका परिवर्तित रूप है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा चूना पत्थर का। ठीक है, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा छब्बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। सत्ताईसवां क्वेश्चन आता है, 1912 में अल हिलाल नामक समाचार पत्र की शुरुआत किसने की थी? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आपका मौलाना अबुल कलाम आजाद। ठीक है, मौलाना अबुल कलाम आजाद, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, चंद्रमा की पृथ्वी से दूरी लगभग कितनी है? तो चंद्रमा की पृथ्वी से दूरी दोस्तों लगभग है अड़तीस, सॉरी, तीन लाख पिचासी हजार किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी राइट आंसर ट्वेंटी एट का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन आता है, असम राज्य का कौन सा अभ्यारण्य एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा?
काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी आता है, खजुराहो में मंदिरों का निर्माण किस वंश के शासकों ने करवाया था? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा चंदेल, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी का। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अवधि कितनी हो सकती है? दोस्तों ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, क्योंकि कई बार ये क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा जाता है कि संसद के एक वर्ष में कम से कम कितने सत्र होते हैं, तो दो सत्र होते हैं। अब आपसे पूछे गए कि कम से कम कितनी दो सत्रों के बीच अधिकतम, सॉरी कितनी अधिकतम कितनी वो हो सकता है दोस्तों, मतलब डिफरेंस हो सकता है, तो छः माह का, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा बी, क्योंकि दो सत्र हो सकते हैं छः छः महीने का, तो मैक्सिमम छः महीने का ही गैप हो सकता है। थर्टी टू आता है कि किस मौर्य शासक के शासनकाल में तृतीय बौद्ध संगीत का आयोजन किया गया था? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सम्राट अशोक के, ठीक है, ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा थर्टी टू का। थर्टी थ्री है, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी है? तो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा है दोस्तों zero point zero three percent, यानी कि डी हो जाएगा राइट आंसर थर्टी थ्री का। थर्टी फोर आता है, बक्सर का युद्ध कब हुआ जिसके परिणाम स्वरूप अंग्रेजों ने बंगाल, बिहार और उड़ीसा पर अपना अधिकार कर लिया था? दोस्तों ये हुआ था सत्रह सौ चौंसठ में। कब हुआ था? सत्रह सौ चौंसठ में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का करेक्ट आंसर। थर्टी फाइव आता है, भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है? दोस्तों भारत की पहली महिला राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल है, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का correct answer Pratibha Patil. Thirty six है, भारत के संविधान सभा ने तिरंगे को भारत के राष्ट्रीय झंडे के रूप में कब अपनाया? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का करेक्ट आंसर। थर्टी सेवन आता है, दुनिया की सबसे बड़ी समुद्री सीमा वाला देश कौन सा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जल्दी बताइए। दोस्तों बात आई है समुद्री सीमा वाले देश की, तो ये हो जाएगा आपका कनाडा, यानी कि right answer is option D, ये आपको याद रखना है सैंतीसवें क्वेश्चन के बारे में। दोस्तों आपका अड़तीसवां क्वेश्चन आता है, म्यांमार की मुद्रा क्या है? देखिए म्यांमार की मुद्रा है दोस्तों क्यात, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा अड़तीसवें क्वेश्चन का correct answer. Question number thirty nine है, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की सीमा चीन, नेपाल और भूटान से मिलती है? दोस्तों भारतीय राज्य की सीमा चीन, नेपाल और भूटान से मिलती है, तो ये है आपका सिक्किम, ठीक है, सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, नाथुला दर्रा किस भारतीय राज्य में स्थित है?
दोस्तों नाथुला दर्रा किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो ये आपका है सिक्किम में, ठीक है, राइट आंसर इज सी, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 41 है, असहयोग आंदोलन को और किस नाम से जाना जाता है? असहयोग आंदोलन को और किस नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर रहेगा सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है, राइट आंसर डी रहेगा क्वेश्चन नंबर 41 का। क्वेश्चन नंबर 42 है, भारत का राष्ट्रीय गान पहली बार कब गाया गया? दोस्तों भारत का राष्ट्रीय गान पहली बार कब गाया गया? तो 1911 में, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा बयालीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 43 है, समुद्री जल में लवण की औसत मात्रा होती है। देखिए समुद्री जल में दोस्तों लवण की औसत मात्रा होती है 3.5%, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 43 का, यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 44 है, राष्ट्रीय कैडेट कोर की स्थापना किस वर्ष हुई थी? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 1948 में, ठीक है, right answer is option A, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 45 आता है, महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर को कब लूटा था? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 1025 ईस्वी में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 45 का। क्वेश्चन नंबर 46 है, त्रिपिटक जो बौद्ध धर्म का प्रसिद्ध ग्रंथ है यह किस भाषा में लिखा गया? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पाली भाषा में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 46 का। क्वेश्चन नंबर 47 आता है, गौतम बुद्ध महापरिनिवारण की प्राप्ति कहाँ हुई थी? दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा ये हुई थी दोस्तों कुशीनगर में, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 47 का, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछता हूं जो कि इसी वीडियो से है, घाना पक्षी विहार किस राज्य में स्थित है? ये आपके लिए इस वीडियो का टेस्ट क्वेश्चन है। मैं आशा करता हूं कि इस टेस्ट के क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक ये 7000 के क्वेश्चन आंसर्स वाली PDF को ज्वाइन नहीं किया है, ये कंप्लीट है दोस्तों, ये कंप्लीट GK है, Complete Science है, कंप्लीट Current Affairs और Computer है। आप चाहे दोस्तों किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी सीजीएल की भी कर रहे हैं, टीचिंग की कर रहे हैं, एसएससी जीडी की कर रहे हैं, या फिर रेलवे किसी भी एग्जाम की कर रहे हैं, या फिर अदर किसी एग्जाम की कर रहे हैं, ये वाले क्वेश्चंस जो है ना आपके हर एक परीक्षा में पूछे जाते हैं। और मैंने दोस्तों एक कलेक्शन बनाया है, ये, ये मेहनत से बनाया है कि अगर आप इस क्वेश्चन, इन सभी 7000 के क्वेश्चंस के जो कलेक्शंस हैं इनको पढ़ते हैं ना, आपको खुद रियलाइज हो जाएगा कि हाँ भाई वो क्वेश्चंस है जो एग्जाम ओरिएंटेड हो सकते हैं, अननेसेसरी कुछ भी नहीं है। आपको हमारी वेबसाइट, व्हाट्सअप नंबर और दिए गए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक से परचेज कर सकते हैं। कोई भी डाउट आता है तो आप हमें व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज भी कर सकते हैं। ये PDF व्हाट्सअप पे प्राप्त करने के लिए आप हमें मैसेज कर देना, परचेज करने के बाद में स्क्रीनशॉट का आपको ये सारी PDF व्हाट्सअप नंबर पे भी मिल जाएगी।
चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और वीडियो पसंद आई है लाइक करिए, अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में शेयर करिए जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।